CM योगी अधितनाथ आज गोरकपुर में करेंगे रोडशो आज दोपहर साड़े तीन बजे गोरकपुर में रोडशो करेंगे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी अधितनाथ शहर और ग्रामेल विदान सवा के लिए करेंगे रोडशो और रोड शो के दोरान बीजेपी के कई बड़े नेता रहेंगे मौझूद तो उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ गोरख पूर में करेंगे रोड शो और रोड शो में बीजेपी के कई बड़े नेता रहेंगे मौझूद C.M. योगी अधितनाथ बीत पाबल तोर चुनाव परचार में जिटे हुए है आज C.M. योगी अधितनाथ दोरख पुर में दोपहर साल तीन बजे करेंगे रोड़ सो शहर और गामिल विदान सवा के लिए करेंगे रोड़ सो और रोड़ सो में B.J.P. के कई बड़े नेता रहेंगे बोजू तो गोरख पुर में C.M. योगी अधितनाथ आज करेंगे रोड़ सो सट्वें चड़ल के चुनाव परचार के लिए C.M. योगी अधितनाथ पियां नरेंद्र मोदी, जेपी रड़ा, ग्रेमंतरी अमिल शागों में तमान जो दिगज है B.J.P. के पूरी ताकत उन्होंने जोग रखी है गोरख पुर में शहर और ग्रामिल विदान सवा के लिए रोड़ सो करेंगे C.M. योगी अधितनाथ और इस दौराम रोड़ शो में बीचे पी के कई बड़े नेता रहेंगे मौजू गोरख पुर में आज उत्तरप्रदेश के मुक्ते बंतरी योगी अधितनाथ करेंगे रोड़ शो और दोपर साड़े पीन बजे गोरख पुर में ये रोड़ शो होगा शहर और गामिर विदाज सवा के लिए करेंगे रोड़ शो अधियम योगी के रोड़ शो में बीचे पी के कई बड़े नेता रहेंगे मौजू चुनाओ परचार लगातार जानी है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी अधितनाथ आज गोरख पुर में रोड़ शो करेंगे दोपर साड़े पीन बजे होगा रोड़ शो शहर और ग्रामिर विदाज सवा में करेंगे रोड़ शो और इसी ख़बर पर हमारे साथ यूपी बियोरो शीफ दिनेश तरपाठी जी जोड़ गए है दिनेश जी आज जिस तरह से चटवे चरण का चुनाओ परचार लगातार जारी है सीम योगी अधितनाथ भी गोरख पुर में रोड़ शो करने वाले सार क्या अपडेट है सीट जहां से वो पाज बार लगातार बिदा चांसद रहे हैं पहली बार वो यहां बिदान सवा चुनाओ लड़ रहे हैं उसके लिए मुख्यमंत्री योगी अधितनाथ साहिट भारती जनता पार्टी के कई बरिष्ट लेता आज गोरख पुर में रहेंगे जहां मुख्य मुख्यमंत्री योगी अधितनाथ साले तीन बजे एक बड़ा रोख सो करेंगे जिसमें उनकी सदर की सीट जहां से मुख्यमंत्री खुद प्रत्याशी है और उसके बाद ग्रामीड विदान सवा सीटों के लिए रोख सो करेंगे मुख्यमंत्री योगी अधितनाथ के सबी प्रदेश के और चेंद्र के कुछ पदादिक्यारी मौजूद रहेंगे योगी आधितनाथ लगातार इस लोकसभा गोरखपुर की लोकसभा से चार बार शांसद रहे हैं पाच बार अब पहली बार जब विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं और चट्वे चरण का करेंगे यह बहुत कटिन परिक्षा भी है सीम योगी आधितनाथ के लिए और उनके अपनी सीट तो उनको बचानी है साथ साथ उनके साथ जो गोरखपुर से अन्य विदान सभाव से तो तुमाम नेता खड़े हुए हैं उनको भी कहीने कई विजय दिलानी है जी बिल्कुल जिस तरह से समाजवादी पार्टी ने वहाँ मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ के घड़ में उनको घेर लखा है समाजवादी पार्टी लगातार रोख्षो और जनसभाएं करके मुख्यमंत्री की जाओं पर दाग लगाने की कोशिश कर रही है उसके सांसद रहे हैं ऐसे में मुख्यमंत्री के लिए बड़ी बात हो गई है उनकी प्रतिस्था पूरी जाओं पर लगी है गोरफपूर की सभी सीटों पर उनकी सीट तो है ही लेकिन उसके साथ साथ ग्रामीर और गोरफपूर के आसपास की सीटों पर जीतना भार्ती जनता पा जी ब्यूरो चीफ दिनेतर पाड़ी चीज पूरी खबर पर ज़्यादा जनकारी दे रहे थे तो निश्चित तोर पर सेम्योगी अदेतरात के लिए बड़ी परिक्षा है ये और इसमें कितना सफ़ल हो पाते हैं ये आने वाला 10 मार्च को पता चलेगा